दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना के टाइम में सभी ट्रेनों का आना जाना मतलब उसका चलना फिरना एकदम बंद कर दिया गया था। दोस्तों, इसी कोरोना के टाइम में रेलवे ने इसका फ़ायदा उठाया और एक के बाद एक कई बहुत बड़े कीर्तिमान स्थापित कर दिए, जैसे कि रेलवे ने भारत की सबसे लंबी ट्रेन एनाकोंडा और भारत की दूसरी सबसे लंबी ट्रेन शेषनाग को चलाया था। तो दोस्तों, इसी कड़ी में रेलवे ने एक बार फिर से कीर्तिमान स्थापित कर दिया है और भारत की तीसरी सबसे लंबी ट्रेन vasuki Naag, इस ट्रेन को उसने पटरियों पर दौड़ाया है और बिल्कुल इसका सफल टेस्ट हो भी चुका है। दोस्तों, vasuki ट्रेन के फीचर्स जानने से पहले चलिए हम लोग ये सब जान लेते हैं कि आखिर ये नाम, मतलब जो vasuki नाम है, ये ये आखिर कैसे इस नाम को दिया गया। दोस्तों, हिंदू पौराणिक मान्यताओं के मुताबिक vasuki एक शिव के परम भक्त थे और माना यह जाता है कि उन्होंने ही सबसे पहले शिवलिंग की पूजा का प्रचलन शुरू किया। दोस्तों, नागराज vasuki को ही नागलोक का राजा माना जाता था और दोस्तों, माना यह भी जाता है कि समुद्र मंथन के दौरान vasuki Naag को ही रस्सी के रूप में मेरु पर्वत के चारों ओर लपेटकर समुद्र मंथन किया गया था। तो दोस्तों, ये तो थी कैसे उस vasuki ट्रेन का नाम पड़ा। चलिए vasuki ट्रेन की खासियत के बारे में भी जानते हैं। दोस्तों, इसे छत्तीसगढ़ के भिलाई से कोरबा तक चलाया गया। दोस्तों, इस ट्रेन की लंबाई की बात करें तो वो है 3.5 किलोमीटर और इस ट्रेन को पांच इंजन लगा के बनाया गया और पांच इंजन के साथ 295 बोगियां मतलब 295 वैगन्स लगा के इस ट्रेन को बनाया गया है। और दोस्तों, पांचों इंजन काफ़ी बहुत ज़्यादा मतलब हॉर्स हॉर्स पावर के हैं, क्योंकि इतनी लंबी ट्रेन को खींचने के लिए बहुत पावर चाहिए और सभी इंजन के बीच में तालमेल अच्छे से बैठाने के लिए इन, इन सभी इंजन्स के बीच में इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल की मतलब स्पेशलिटी दी गई है। दोस्तों, रेलवे के ऐसा करने से सबसे बड़ी बात ये है और सबसे ज़्यादा फ़ायदा रेलवे को ये होगा कि इससे कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स ट्रेन के द्वारा गुड्स प्रोडक्ट को यहाँ से वहाँ मतलब जहाँ भी ले जाना है लंबी दूरी तक में इन्हें आराम से ले जा सकता है। इसीलिए रेलवे एक के बाद एक अब काफ़ी लंबी लंबी गुड्स ट्रेनें बना रही है। तो यही कारण है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो इसे लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।